Hello friends, welcome to our channel LearningNotebook. आज इस वीडियो में हम Maths का एक बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर करने वाले हैं, Metric Measurement, जिसमें फ्रेंड्स हम measurement of length, measurement of weight and measurement of capacity पढ़ेंगे। हम देखेंगे कि इन सभी में कौन-कौन सी यूनिट्स होती हैं और इन यूनिट्स को हम कैसे कन्वर्ट करते हैं, एक छोटी यूनिट को बड़ी यूनिट में और बड़ी यूनिट को छोटी यूनिट में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। First we will understand measurement of length. तो फ्रेंड्स, measurement of length में जो सबसे बेस यूनिट यानी बेसिक यूनिट होती है वो होती है metre, which is denoted by small m। अब फ्रेंड्स, अगर हम मीटर के लेफ्ट साइड में जाते हैं तो मीटर से यूनिट्स बड़ी होती चली जाती हैं। तो इधर सबसे पहले आती है डेकामीटर, उसके बाद हेक्टोमीटर और सबसे बड़ी यूनिट है किलोमीटर। इसी तरह से फ्रेंड्स, अगर हम मीटर के राइट हैंड साइड में जाएं तो मीटर से छोटी यूनिट्स हो जाती हैं। इधर सबसे पहले आती है डेसीमीटर, देन सेंटीमीटर और फिर सबसे छोटी यूनिट है मिलीमीटर। ठीक है, तो ये सभी यूनिट्स हैं टू मेजर length. तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो बातें आपको याद रखने की हैं वो कौन-कौन सी हैं? पहले तो आपको यही बात याद रखनी है कि जब हम मीटर से लेफ्ट हैंड साइड पर जाते हैं तो यूनिट्स बड़ी होती चली जाती हैं और मीटर के राइट हैंड साइड पर यूनिट्स छोटी होती चली जाती हैं। दूसरी बात फ्रेंड्स आपको याद रखनी है कि कौन सी यूनिट बड़ी है और कौन सी छोटी है। बहुत सारे स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो जाते हैं कि डेकामीटर बड़ी है या डेसीमीटर बड़ी है। तो इसके लिए फ्रेंड्स मैं आपको एक बात बताती हूँ। देखिए, ये जितनी भी छोटी यूनिट्स हैं, डेसीमीटर, सेंटीमीटर, मिलीमीटर, ये सभी एंड हो रही हैं आई से, डेसी, सेंटी, मिली। तो इससे आप याद रख सकते हैं कि ये आई से खत्म होने वाली यूनिट्स छोटी होती हैं, मीटर से छोटी यूनिट्स हैं। और तीसरी चीज फ्रेंड्स जो आपको याद रखनी है वो इनकी सीक्वेंस याद रखनी है। देखिए, मीटर के बाद क्या आता है? डेकामीटर, उसके बाद हेक्टोमीटर और फिर सबसे बड़ी यूनिट है किलोमीटर। और मीटर से पहले क्या आएगा? मीटर से पहले आता है डेसीमीटर, उससे पहले सेंटीमीटर और फिर मिलीमीटर। तो फ्रेंड्स, ये सीक्वेंस अगर हमें याद होगा तो आगे जो हम कन्वर्जन्स करने वाले हैं वो हमारे लिए बहुत आसान हो जाएगी।
और आपको ये याद रखने की जरूरत भी नहीं है, आप बस इसको ऐसे समझ लीजिए। अभी मैंने आपको बताया, देखिए मीटर के दोनों तरफ क्या है, डी डी है, राइट। तो कौन सा डी कहाँ आएगा, इसके लिए अभी मैंने आपको बताया कि मीटर के राइट हैंड साइड में छोटी यूनिट आती है जिसमें आई होता है, यानी कि राइट हैंड साइड में डेसीमीटर आएगा और लेफ्ट हैंड साइड में डेकामीटर आएगा, ठीक है। और डेकामीटर के बाद क्या है, हेक्टोमीटर, और हेक्टोमीटर के बाद क्या है, किलोमीटर। ये जो किलोमीटर है फ्रेंड्स, ये तो हमें पता ही है कि सबसे बड़ी यूनिट होती है। तो बीच में क्या बचा, बस बीच में बचा हेक्टोमीटर। तो ये लेफ्ट हैंड साइड वाले तो देखिए हमें ऐसे ही याद हो गए, राइट। अब राइट के बाद बारे में अगर हम बात करें तो डेसीमीटर हमें पता ही है, और ये जो सेंटीमीटर और मिलीमीटर है फ्रेंड्स, ये आप स्केल से याद रख सकते हैं। हम स्केल यूज करते हैं ना, क्लासरूम में भी आप Notebook में लाइन लगाने के लिए स्केल यूज करते हैं, तो स्केल में फ्रेंड्स जो बड़ी यूनिट होती है वो सेंटीमीटर होती है और वो फर्दर छोटी यूनिट्स में डिवाइडेड होती है जो होती है मिलीमीटर। तो इस तरह से फ्रेंड्स आप ये सारी चीजें याद रखिए, जिससे आपको अब जो हम आगे कन्वर्जन करेंगे वो बहुत आसान लगेंगी। तो आइए फ्रेंड्स अब हम सीखते हैं Conversion of units. इसके लिए मैं आपको एक ट्रिक बता देती हूँ। देखिए, अगर हमें एक बड़ी यूनिट को छोटी यूनिट में कन्वर्ट करना है तो वो हम कैसे करेंगे। Friends, let's start with the left hand side, extreme left hand side. अगर हमें किलोमीटर्स को कन्वर्ट करना है हेक्टोमीटर में तो हम मल्टीप्लाई करेंगे बाय टेन, यानी one kilometre equals to ten hectometre. इसी तरह से अब अगर हमें हेक्टोमीटर को कन्वर्ट करना है डेकामीटर में तो हम फिर से टेन से मल्टीप्लाई करेंगे। It means one hectometre equals to ten decametre. अब अगर हमें डेकामीटर को कन्वर्ट करना है मीटर्स में तो फिर से फ्रेंड्स हम टेन से मल्टीप्लाई करेंगे। It means one decametre equals to ten metres. तो इसी तरह से फ्रेंड्स जब हम ऐसे लेफ्ट साइड से राइट हैंड साइड में जा रहे हैं तो हम टेन से मल्टीप्लाई करते चले जाएंगे और हम आसानी से बड़ी यूनिट को छोटी यूनिट में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो ठीक है फ्रेंड्स, अब हमें ये समझ में आ गया है कि कैसे हम बड़ी यूनिट को छोटी यूनिट में कन्वर्ट कर सकते हैं। अब अगर फ्रेंड्स हमसे पूछा जाए that one kilometres equals to how many metres, यानी एक किलोमीटर कितने मीटर्स के बराबर है, तो ये कैसे हम आंसर करेंगे फ्रेंड्स? देखिए, इसके लिए आपको कुछ भी याद करने की जरूरत नहीं है, बस ये जो चार्ट है ना, आप इसको एक बार दिमाग में बिठा लीजिए। और फिर हमें क्या करना है, हमें देखना है कि हमने किलोमीटर से मीटर तक जाने के लिए कितनी जंप करी थी। देखिए, एक, दो, तीन, यानी कि हमने तीन बारी ten into ten into ten करना है, यानी one thousand. So one kilometre equals to one thousand metre. इसी तरह से friends one hectometre equals to how many metres? तो यहाँ पर भी हमें कुछ याद करने की जरूरत नहीं है, बस हमें यही अपने दिमाग में यही चार्ट रखना है और सोचना है कि हेक्टोमीटर से मीटर तक जाने के लिए हमने कितनी जंप करी थी, one and two, that means ten into ten which is equals to hundred. So one hectometre equals to hundred metres. Similarly one decametre equals to how many metres? अब देखिए हमें पता है कि जो डेकामीटर से मीटर तक जाने के लिए हमने सिर्फ एक ही जंप करनी है, तो इसका मतलब one decametre equals to ten metres. ठीक है फ्रेंड्स, तो यानी फ्रेंड्स इस चार्ट को यूज करके हम किसी भी बड़ी यूनिट को एक किसी भी छोटी यूनिट में आसानी से कन्वर्ट कर सकते हैं, राइट। इसी तरह से अगर मैं आपसे पूछूं that one metre equals to how many millimetres, तो आप क्या कहेंगे? आप याद करेंगे कि मीटर से मिलीमीटर तक जाने के लिए तीन जंप करनी होती है, तो यानी 1000 millimetres, right. One metre equals to how many centimetres? इसके लिए हमें दो जंप करनी होती है, तो यहाँ पे मैं जल्दी से लिख दूंगी 100 centimetres. And one metre equals to how many decimetre? Yes, only one jump is required, it means 10 decimetre. तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमने कितनी ही जल्दी और कितनी ही आसानी से इस चार्ट को यूज करके पता लगा लिया कि चाहे कोई भी बड़ी यूनिट गिवन हो उसको हम कैसे छोटी यूनिट में कन्वर्ट करेंगे। अब फ्रेंड्स आइए देखते हैं कि कैसे हम किसी भी छोटी यूनिट को बड़ी यूनिट में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो यानी सबसे छोटी यूनिट जो एक्सट्रीम राइट में है मिलीमीटर्स, उसको हम कैसे किसी भी बड़ी यूनिट में, चाहे वो सेंटीमीटर हो या डेसीमीटर हो या कोई भी यूनिट इनमें से किसी और यूनिट में कन्वर्ट करनी हो तो वो कैसे करें। तो देखिए फ्रेंड्स, अब हम स्टार्ट करेंगे एक्सट्रीम राइट जो सबसे छोटी यूनिट है मिलीमीटर। तो फ्रेंड्स बहुत सारे स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो जाते हैं कि भाई कब हमें डिवाइड करना है, कब हमें मल्टीप्लाई करना है, कि भाई जब हम छोटी यूनिट को बड़ी यूनिट में जाते हैं तो मल्टीप्लाई करें या डिवाइड करें। मैं कहती हूँ फ्रेंड्स आप कंफ्यूज मत हो, आप दोनों ही बारी मल्टीप्लाई ही करें। यहाँ पे बस हम मल्टीप्लाई करेंगे वन बाय टेन से। जब हम बड़ी यूनिट को छोटी यूनिट में कन्वर्ट कर रहे थे तो हम टेन से मल्टीप्लाई कर रहे थे। अब हम जब छोटी यूनिट को किसी भी बड़ी यूनिट में कन्वर्ट कर रहे हैं तो हम वन बाय टेन से मल्टीप्लाई कर रहे हैं। So don't get confuse, multiply every time, okay. तो फ्रेंड्स यहाँ पे अब हम जैसे जैसे राइट से लेफ्ट में मूव करते जा रहे हैं तो हम हर बारी मल्टीप्लाई कर रहे हैं वन बाय टेन से।
ठीक है, तो यानी कि अगर मेरे को मिलीमीटर को सेंटीमीटर्स में कन्वर्ट करना है तो मैं मल्टीप्लाई करूंगी वन बाय टेन से। अगर मेरे को सेंटीमीटर को डेसीमीटर में कन्वर्ट करना है तो मैं फिर से मल्टीप्लाई करूंगी वन बाय टेन से। इसी तरह से फ्रेंड्स हम लेफ्ट हैंड साइड में मूव करते चले जाएंगे, राइट। आइए इसके ऊपर कुछ क्वेश्चंस करते हैं। तो friends, if I ask you that one metre equals to how many kilometres, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, ये चार्ट हम अपने दिमाग में रखेंगे, हमें कुछ भी याद रखने की जरूरत नहीं है, बस इस चार्ट को हमें याद रखना है, अपने दिमाग में रखना है। और अब हम सोचेंगे कि मीटर से किलोमीटर तक जाने के लिए हमें कितनी बार जंप करना है। हमें जंप करना है one two three, three times, यानी वन अपॉन वन थाउजेंड। ठीक है, next one millimetre equals to how many metres. अब यहाँ पर भी फ्रेंड्स हमें इसी चार्ट को ध्यान में रखते हुए हम देखेंगे कि मिलीमीटर से मीटर्स तक जाने के लिए हमें कितनी बार जंप करना है। One two three, three times, तो यानी one upon one thousand metres. Similarly friends, one decametre equals to how many kilometres. तो डेकामीटर से किलोमीटर में जाने के लिए मुझे कितनी बार जंप करना पड़ेगा, वन टू, तो यहां पर मैं लिख दूंगी वन अपॉन वन हंड्रेड। तो देख रहे हैं फ्रेंड्स, हमें कुछ भी याद करने की जरूरत नहीं है, बस ये जो चार्ट हो, है इस चार्ट को हमें अपने दिमाग में रखना है और हमें देखना है कि हमें एक यूनिट से दूसरी यूनिट पर जाने के लिए कितनी बार जंप करना है, और हम आसानी से ये कन्वर्जन लिख लेंगे। फिर एक और है friends, that one centimetre equals to how many metres. अब देखिए सेंटीमीटर से मीटर्स तक जाने के लिए हमें कितनी बार जंप करनी है, one two, that means one upon one hundred metres. Right friends, तो अब हमें ये समझ में आ गया है कि कैसे हम किसी भी छोटी यूनिट को किसी भी बड़ी यूनिट में, अ, कन्वर्ट करें। अब आइए फ्रेंड्स इन कन्वर्जन के ऊपर कुछ क्वेश्चंस करते हैं और अब आप देखेंगे कि वो क्वेश्चंस आपके लिए कितने आसान हो जाएंगे। Question is convert six metres into centimetres. तो इधर देखिए फ्रेंड्स, सिक्स मीटर्स का क्या मतलब होता है? Six metres means six into one metre. ठीक है, अब हमें क्या करना है फ्रेंड्स, हमें मीटर्स को सेंटीमीटर्स में कन्वर्ट करना है। सेंटी यानी कि हमें मीटर्स को एक छोटी यूनिट में कन्वर्ट करना है। सेंटी आ रहा है ना, आई से खत्म हो रहा है। तो आइए अब हम जल्दी से अपने चार्ट को एक बार अपने दिमाग में ले आते हैं कि ये मीटर है यहाँ पर और मेरे को इधर राइट हैंड साइड पर जाना है, सेंटीमीटर्स में कन्वर्ट करना है। तो मुझे कितनी जंप करनी पड़ेगी, वन टू।
यानी कि मेरे को 100 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैं लिख दूँगी वन मीटर की जगह मैं लिख दूँगी 100 सेंटीमीटर्स, यानी one metre equals to 100 centimetres. तो अब बस हमें इसको सिक्स से मल्टीप्लाई करना है। So will get our answer as 600 centimetres. ठीक है, तो यहाँ पर फ्रेंड्स हमने एक बड़ी यूनिट को छोटी यूनिट में कन्वर्ट करा, तो बस हमने यही देखा कि हमें कितनी बार जंप करा और उतनी बार हमें टेन से मल्टीप्लाई कर दिया, right. Next is convert 3.58 centimetres into millimetres. तो इधर फ्रेंड्स हमें सेंटीमीटर्स को मिलीमीटर्स में कन्वर्ट करना है। So 3.58 centimetres means 3.58 into 1 centimetre. तो अब हमें देखना है that 1 centimetre equals to how many millimetres. तो यहाँ पर भी फ्रेंड्स देखिए हमें राइट हैंड साइड पर ही जाना है, एक बड़ी यूनिट को छोटी यूनिट में कन्वर्ट करना है। और इधर हमें पता है कि हमें सेंटीमीटर से मिलीमीटर तक जाने के लिए एक ही जंप करनी होती है, तो इसका मतलब 1 सेंटीमीटर इक्वल्स टू 10 मिलीमीटर। तो जब हम 3.58 को 10 से मल्टीप्लाई करेंगे, will get our answer as 35.8 millimetres. Let's move to next question. Convert 7 hectometre into metres. अब इधर फ्रेंड्स हमें हेक्टोमीटर को कन्वर्ट करना है मीटर्स में। So here friends 7 hectometre equals to 7 into 1 hectometre. अब हमें जल्दी से देखना है that 1 hectometre equals to how many metres. तो हम इस चार्ट को देखेंगे अपने दिमाग में जो हमने बना लिया है, और बस हम देखेंगे कि हमने कितनी जंप करनी है हेक्टोमीटर से मीटर तक जाने के लिए। हमने दो जंप लेनी है, तो इसका मतलब 1 hectometre equals to 100 metres. So will multiply it by 7 and we'll get our answer as 700 meters. Let's do one more question. Convert 2 hectometer into decameter. अब हमें यहाँ पे हेक्टोमीटर को डेकामीटर में कन्वर्ट करना है, तो ये भी बहुत आसानी से हम कर लेंगे। हमें देखना है कि एक हेक्टोमीटर में कितने डेकामीटर होते हैं। वो हमें पता है कि हमें सिर्फ एक ही जंप लेनी है, यानी 1 hectometre equals to 10 decametre. So we'll multiply it by 2 and we'll get our answer as 20 decameter.
अब कई बार फ्रेंड्स हमें क्वेश्चन में मिक्स यूनिट्स भी आ जाती हैं, तो देखते हैं उन क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करना होता है। Convert three hectometre four decametre into metres. तो यहाँ पे देखिए अब हमें हेक्टोमीटर और डेकामीटर को कन्वर्ट करना है मीटर्स में। तो फ्रेंड्स देखिए इसका सबसे पहले मतलब समझ लीजिए। Three hectometre four decametre means three hectometre plus four decametres, ठीक है। तो ये मतलब होता है। तो यानी अब हमें यहाँ पर थ्री हेक्टोमीटर को कन्वर्ट करना है मीटर्स में और साथ में फोर डेकामीटर्स को कन्वर्ट करना है मीटर्स में। तो जैसे कि अभी हमने फ्रेंड्स देखा कि हम इसको लिख लेंगे three into one hectometre plus four into one decametre. तो अब हम अपना वो जो चार्ट था, वो टेबल थी, वो अपने माइंड में हम उसको याद करेंगे और देखेंगे कि हेक्टोमीटर से मीटर तक जाने के लिए हमें कितनी जंप करनी पड़ती है। हमें दो जंप करनी पड़ती है। इसका मतलब one hectometre equals to one hundred metres. और इसी तरह से डेकामीटर से मीटर तक जाने के लिए हमें सिर्फ एक ही जंप करनी पड़ती है। So it means one decametre equals to ten metres. तो ये हम इधर लिख लेंगे और अब इन नंबर्स को मल्टीप्लाई कर लेते हैं। Three into one hundred is three hundred plus four into ten is forty. So three hundred plus forty equals to three hundred forty metres. ठीक है फ्रेंड्स, तो इस तरह से ये जो मिक्स यूनिट्स वाले क्वेश्चंस होते हैं हम इन्हें सॉल्व करते हैं। आइए एक और क्वेश्चन देखते हैं। Convert 2.731 kilometres into kilometres and metres. तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमें 2.731 किलोमीटर्स को कन्वर्ट करना है किलोमीटर्स में और मीटर्स में। तो सबसे पहले तो देखिए 2.731 को हम लिख सकते हैं 2 किलोमीटर्स प्लस 0.731 किलोमीटर्स, है ना फ्रेंड्स, हम इसे ऐसे लिख सकते हैं ना। तो अब इसमें जो ये 2 किलोमीटर्स है ये तो पहले से ही किलोमीटर्स में है, तो इसको तो हम कुछ नहीं करेंगे, इसको तो हम एज इट इज रखे रहेंगे। अब फ्रेंड्स जो ये पार्ट है, डेसिमल पार्ट जो ये 0.731 किलोमीटर्स वाला है, इसे हम कन्वर्ट कर लेंगे मीटर्स में। तो इसको हम कैसे कन्वर्ट करेंगे, वही अपना जो मेथड अभी तक हम यूज कर रहे हैं वही यूज करेंगे कि हम zero point seven three one kilometres को लिख लेंगे 0.731 into one kilometres. Now we will see that 1 kilometres equals to how many metres. तो उसके लिए हम देखेंगे कि किलोमीटर से मीटर तक जाने में हमें कितनी जंप करनी पड़ती है, हमें तीन जंप करनी पड़ती है, यानी 1 kilometre equals to 1000 metres. तो बस अब हम इसे 1000 से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो जब हम पॉइंट सेवन थ्री वन को 1000 से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आएगा 731 metres. So this is our answer friends. 2 kilometres तो एज इट इज लिख देंगे और उसके बाद हम लिखेंगे 731 मीटर्स।
Now let's see another question. Convert 1542 meters into kilometers. देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमें मीटर्स को किलोमीटर्स में कन्वर्ट करना है, यानी एक छोटी यूनिट को बड़ी यूनिट में कन्वर्ट करना है। तो हम क्या करेंगे, अब हम अभी हम वैसा ही करेंगे जैसे कि सबसे पहला स्टेप तो हम वही लिख लेंगे अपना कि भाई 1542 metres equals to 1542 into 1 metre. अब हमें देखना है कि 1 metre equals to how many kilometres. तो इसके लिए फ्रेंड्स ये वाला चार्ट हमें ध्यान में रखना है और हमें सोचना है कि भाई अब हमें राइट साइड से लेफ्ट की तरफ जाना है, राइट, मीटर से किलोमीटर की तरफ जाना है। तो मीटर से किलोमीटर तरफ हम जाएँगे तो हमें कितनी जंप लेनी पड़ेगी, तीन जंप, यानी हमें इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा वन अपॉन वन थाउजेंड से। सो विल डू दिस. तो इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो फ्रेंड्स क्या आंसर आएगा हमारे पास, 1.542 किलोमीटर्स। तो ठीक है फ्रेंड्स, तो जब हमें किसी छोटी यूनिट को बड़ी यूनिट में कन्वर्ट करना है तो हम इस तरह से करेंगे, हम राइट से लेफ्ट की तरफ जाएँगे, देखेंगे कि कितनी जंप करनी है और उस हिसाब से हम उसको मल्टीप्लाई करेंगे वन अपॉन टेन से। Let's do one more question. Convert 7.6 metres into hectometre. तो यहाँ पर फ्रेंड्स अब हमें मीटर्स को कन्वर्ट करना है हेक्टोमीटर में। तो आइए जल्दी से इसे भी सॉल्व कर लेते हैं हम। 7.6 मीटर्स को हम लिख लेंगे 7.6 इंटू वन मीटर। अब 1 मीटर है, देखिए फ्रेंड्स अब हमें देखना है कि एक मीटर में कितने हेक्टोमीटर होते हैं, तो उसके लिए हम देखेंगे कि मीटर से हेक्टोमीटर तक जाने के लिए हमें कितनी जंप करनी पड़ रही है, हमें दो जंप्स करनी पड़ रही है, यानी हम इसे मल्टीप्लाई करेंगे वन अपॉन वन हंड्रेड से। तो अब इसे फ्रेंड्स हम सॉल्व करेंगे तो डिनोमिनेटर में देखिए हमारे पास दो जीरो हैं, तो ऊपर जो ये डेसिमल पॉइंट है ये दो प्लेसेस लेफ्ट में शिफ्ट हो जाएगा, तो हमारे पास आंसर आएगा 0.076 hectometre. Let's do one more question. Convert 6 centimetres to millimetres into metres. तो यहाँ पे फ्रेंड्स हमें सेंटीमीटर्स और मिलीमीटर्स को कन्वर्ट करना है मीटर्स में। तो आइए इसे सॉल्व कर लेते हैं। तो सबसे पहले तो फ्रेंड्स देखिए हम इसको ऐसे लिख लेंगे 6 centimetre 2 millimetre equals to 6 centimetre plus 2 millimetres. अब हमें देखना है कि भाई ए, एक सेंटीमीटर में कितने मीटर्स होते हैं। तो उसके लिए फ्रेंड्स हम जल्दी से अपने दिमाग में ये जो हमने चार्ट बना हुआ है इसे रेफर कर लेंगे और हम देखेंगे कि भाई सेंटीमीटर से मिली मीटर्स तक जाने के लिए हमें कितनी जंप करनी पड़ती है, हमें दो जंप करनी पड़ती है। तो इसलिए यहाँ पर हम लिख लेंगे वन अपॉन वन हंड्रेड।
इसी तरह से हम मिलीमीटर्स के लिए भी देख लेते हैं। मिलीमीटर्स से मीटर तक जाने के लिए हमें तीन जंप करनी पड़ती हैं, तो इधर हम लिख लेंगे वन अपॉन वन थाउजेंड। अब इसे हम सॉल्व कर लेते हैं। जब हम इसे सॉल्व करते हैं फ्रेंड्स, डिनोमिनेटर में दो जीरो है तो यानी ऊपर जो डेसिमल पॉइंट है वो दो प्लेसेस के बाद आ जाएगा, तो ये हो जाएगा 0.06 मीटर्स। और इधर डिनोमिनेटर में तीन जीरो है तो इधर जो डेसिमल पॉइंट आएगा वो तीन डेसिमल प्लेसेस बाद आएगा, तो इधर आ जाएगा 0.002 मीटर्स। अब इन्हें हम ऐड कर लेंगे and we get our answer as 0.062 metres. तो आई एम श्योर फ्रेंड्स अब आपको लेंस की यूनिट्स को कन्वर्ट करना अच्छे से आ गया है। अब एग्जाम में चाहे बड़ी यूनिट को छोटी यूनिट में कन्वर्ट करना हो या छोटी यूनिट को बड़ी यूनिट में कन्वर्ट करना हो या आपको क्वेश्चन में यूनिट मिक्स करके दे दी जाए, आप जब भी उन्हें आसानी से कन्वर्ट कर लेंगे। Now let's understand about measurement of mass. तो फ्रेंड्स अब हम measurement of mass पढ़ रहे हैं। देखिए अगर आपने measurement of length जो मैंने अभी आपको सबसे पहले सिखाई है वो अच्छे से देखी है और समझी है तो measurement of mass तो आप चुटकियों में कर लेंगे। वही सब चीजें इसमें भी हैं। अब यहाँ पर जो मास की बेस यूनिट होती है वो होती है ग्राम, ठीक है, जिसको हम डिनोट करते हैं स्मॉल जी से। अब ग्राम से अगर हम लेफ्ट की तरफ जाते हैं तो यूनिट्स बड़ी होती चली जाती हैं। कौन-कौन सी यूनिट्स होती हैं? पहली होती है डेकाग्राम, फिर है हेक्टोग्राम और सबसे बड़ी यूनिट होती है kilogram, right. So these are higher units. अब हम अगर ग्राम के राइट हैंड साइड में जाते हैं तो यूनिट्स छोटी होती चली जाती हैं। तो यहाँ पर पहली यूनिट होती है डेसीग्राम, फिर होती है सेंटीग्राम और सबसे छोटी यूनिट होती है मिलीग्राम। तो वैसा ही चार्ट है फ्रेंड्स जो अभी हमने measurement of length में समझा था, ठीक है। वैसा ही भाई अगर हम बेस यूनिट से लेफ्ट में जा रहे हैं तो यूनिट्स बड़ी हो रही हैं, राइट में जा रहे हैं तो यूनिट्स छोटी हो रही हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर भी अगर हमें किसी बड़ी यूनिट को छोटी यूनिट में कन्वर्ट करना है तो हम हर जंप में टेन से मल्टीप्लाई करेंगे, जैसे कि हमने पहले किया था, राइट। देखिए हर जंप में हम क्या कर रहे हैं, टेन से मल्टीप्लाई कर रहे हैं अगर हमें बड़ी यूनिट को छोटी यूनिट में कन्वर्ट करना है। तो अगर फ्रेंड्स मैं आपसे पूछूँ that one kilogram equals to how many grams, तो आप क्या करेंगे? आप यही देखेंगे कि किलोग्राम से ग्राम तक जाने में हमें कितनी जंप लेनी पड़ रही है, हमें तीन जंप्स लेनी पड़ रही हैं, तो इसका मतलब one thousand. So one kilogram equals to one thousand grams. Similarly, can you tell me one decagram equals to how many grams? Yes, it is equals to ten grams, क्योंकि डेकाग्राम से ग्राम में जाने के लिए हमें सिर्फ एक ही जंप करनी पड़ रही है।
Now can you tell me one gram equals to how many milligram? तो अब हम क्या देखेंगे फ्रेंड्स कि ग्राम से मिलीग्राम तक जाने के लिए कितनी जंप करनी पड़ रही है? तीन। तो यानी 1000 milligram. And one decigram equals to how many milligram? तो डेसीग्राम से मिलीग्राम तक जाने के लिए हमें दो जंप करनी पड़ती है, इसका मतलब it is equals to 100 milligrams, right? अब फ्रेंड्स अगर हमें छोटी यूनिट को बड़ी यूनिट में कन्वर्ट करना है, यानी हमें राइट से लेफ्ट की तरफ जाना है, तो हम क्या करेंगे? हम मल्टीप्लाई करेंगे वन बाय टेन से। हर जंप पर हम मल्टीप्लाई करते जाएँगे वन बाय टेन से, ठीक है? तो आइए देखते हैं। If I ask one milligram equals to how many grams, तो इसमें हम क्या देखेंगे कि मिलीग्राम से ग्राम तक जाने के लिए हमें कितनी जंप करनी पड़ रही है? हमें तीन जंप करनी पड़ रही है, यानी it is equals to one upon one thousand grams. Another one gram equals to how many kilograms, कि एक ग्राम तक, एक ग्राम से किलोग्राम तक जाने के लिए फ्रेंड्स हमें कितनी जंप करनी पड़ती है? वही तीन, तो यानी it is equals to one upon one thousand kilograms, ठीक है? तो वही सारा कंसेप्ट है फ्रेंड्स जो मैंने आपको measurement of length में समझाया था। अगर आपने वो कंसेप्ट अच्छे से समझ लिया है, पकड़ लिया है, तो ये measurement of mass और measurement ऑफ capacity भी आप जल्दी से समझ लेंगे और आसानी से कर पाएँगे। तो आइए इसके ऊपर बेस्ड क्वेश्चंस करते हैं। Convert four kilograms into grams. तो यहाँ पर फ्रेंड्स हमें किलोग्राम जो एक बड़ी यूनिट है उसको कन्वर्ट करना है छोटी यूनिट ग्राम्स में। तो सबसे पहले तो फ्रेंड्स हम फोर किलोग्राम्स को लिख सकते हैं फोर इंटू वन किलोग्राम। अब हमें देखना है कि एक किलोग्राम में कितने ग्राम्स होते हैं। तो इसके लिए हम दिमाग में जल्दी से अपने इस चार्ट को ले आएँगे और हम देखेंगे कि किलोग्राम से ग्राम तक जाने के लिए हमें कितनी जंप करनी पड़ती है। हमें तीन जंप्स करनी पड़ती हैं। और बड़ी यूनिट है और छोटी यूनिट में कन्वर्ट कर रहे हैं ना, तो इसका मतलब हमें हर बारी टेन से मल्टीप्लाई करना है। तो तीन जंप्स हैं, तो यानी हमें इसको वन थाउजेंड से मल्टीप्लाई करना है। So will get our answer as four thousand grams. Next question, convert 6.78 grams into milligrams. तो यहाँ पर फ्रेंड्स अब हमें ग्राम्स को मिलीग्राम्स में कन्वर्ट करना है। तो सबसे पहले तो देखिए हम 6.78 ग्राम्स को इस तरह लिख लेंगे, 6.78 इंटू वन ग्राम्स। अब हमें देखना है कि एक ग्राम में कितने मिलीग्राम होते हैं। हमें पता है फ्रेंड्स कि ग्राम से मिलीग्राम तक जाने के लिए हमें तीन जंप करनी पड़ती हैं, यानी हमें इसे मल्टीप्लाई करना है 1000 से।
तो जब फ्रेंड्स हम 6.78 को 1000 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये जो डेसिमल पॉइंट है ये तीन प्लेस राइट की तरफ शिफ्ट हो जाता है, तो हमारे पास आंसर आ जाता है 6780 milligrams. Now let's see another question. Convert 144 grams into kilograms. अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमें ग्राम्स को किलोग्राम्स में कन्वर्ट करना है, यानी हमें एक छोटी यूनिट को बड़ी यूनिट में कन्वर्ट करना है। तो इसके लिए फ्रेंड्स हम क्या करेंगे, यानी कि हम राइट से लेफ्ट की तरफ जा रहे हैं, है ना। तो यानी कि हम हर, हर एक स्टेप पर, हर एक जंप पर वन बाय टेन से मल्टीप्लाई करेंगे। तो ग्राम से किलोग्राम तक जाने के लिए हमें तीन जंप लेनी पड़ रही है, तो इसका मतलब हम यहाँ पर लिखेंगे one upon one thousand kilograms. और जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो नीचे डिनोमिनेटर में क्योंकि तीन जीरोस हैं तो जो ऊपर डेसिमल पॉइंट आएगा वो तीन, अ, प्लेसेस बाद आएगा, तो ये आंसर आएगा zero point one four four kilograms. Another one, convert 3.6 milligrams into grams. तो सबसे पहले फ्रेंड्स हम वही कर लेते हैं कि 3.6 मिलीग्राम्स को हम लिख लेंगे 3.6 इंटू 1 मिलीग्राम। अब हम देखेंगे कि भाई एक मिलीग्राम में कितने ग्राम्स होते हैं, तो यहाँ पर देखिए हमें तीन जंप करनी पड़ रही है, तो इसका मतलब 1 milligram equals to one upon one thousand grams. तो इसे हम सॉल्व कर लेंगे और हमारे पास आंसर आ जाएगा zero point zero zero three six grams. तो फ्रेंड्स ये हमने सीख लिया है Metric Measurement of mass. इससे पहले हमने Metric Measurement of length सीखी थी। अब हम सीखेंगे Metric Measurement of capacity. तो फ्रेंड्स कई बुक्स में आपको दिखेगा measurement of volume. तो measurement of capacity हो या measurement of volume हो, एक ही बात है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो बेस यूनिट होती है वो होती है litre, which is denoted by इधर स्मॉल एल और कैपिटल एल। तो अब फ्रेंड्स अगर हम लीटर के लेफ्ट हैंड साइड में जाते हैं तो यूनिट्स बड़ी होती चली जाती हैं। कौन-कौन सी यूनिट्स होती हैं? डेकालीटर, हेक्टोलीटर और सबसे बड़ी यूनिट होती है किलोलीटर। और लीटर के राइट हैंड साइड में हम जाते हैं तो यूनिट्स छोटी होती चली जाती हैं। तो यहाँ पर पहली यूनिट होती है डेसीलीटर, फिर सेंटीलीटर और सबसे छोटी यूनिट होती है मिलीलीटर। ठीक है फ्रेंड्स, तो वैसा ही है ये चार्ट भी जैसे कि अभी तक हमने measurement of length और measurement of mass में देखा था। अब आइए इनकी कन्वर्जन देख लेते हैं।
तो यहाँ पर भी फ्रेंड्स वही कंसेप्ट यूज करना है हमें। अगर हम एक बड़ी यूनिट को छोटी यूनिट में कन्वर्ट कर रहे हैं, यानी हम लेफ्ट से राइट की तरफ जा रहे हैं, तो हमें हर एक जंप में मल्टीप्लाई करना होता है टेन से, ठीक है। और इसी बेस पर आइए कुछ क्वेश्चन कर लेते हैं ये। जैसे कि अगर मैं आपसे पूछूं that one kilolitre equals to how many litres, तो यहाँ पर आप क्या देखेंगे कि किलोलीटर से लीटर तक जाने के लिए मुझे तीन जंप करनी पड़ती है, यानी one kilolitre equals to one thousand litres. And one litre equals to how many millilitres, तो एक लीटर में फ्रेंड्स कितनी मिलीलीटर होती हैं? इसके लिए मैं देखूंगी कि लीटर से मिलीलीटर तक जाने के लिए मुझे तीन जंप करनी पड़ती है, इसका मतलब one litre equals to one thousand millilitres. अब अगर हमें एक छोटी यूनिट को बड़ी यूनिट में कन्वर्ट करना है, यानी हमें राइट से लेफ्ट की तरफ जाना है, तो हर एक जंप पर हम मल्टीप्लाई करेंगे वन बाय टेन से, ठीक है, जैसे कि यहाँ पर मैं दिखा रही हूँ। तो अगर फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आपसे पूछूं that one millilitre equals to how many litres, यानी कि मिलीलीटर से लीटर की तरफ देखना है मुझे कि अगर मैं ऐसे जा रही हूं तो मुझे कितनी जंप करनी पड़ रही है, मुझे तीन जंप करनी पड़ रही है। इसका मतलब one millilitre equals to one upon one thousand litres. And similarly can you tell me that one centilitre equals to how many litres? देखिए सेंटीलीटर से लीटर की तरफ जाने के लिए हमें दो जंप करनी पड़ेगी, यानी one centilitre equals to one upon one hundred litres. And now finally can you tell me one litre equals to how many kilolitres? तो यहाँ पर भी फ्रेंड्स हम वही करेंगे कि भाई लीटर से किलोलीटर तक जाने के लिए मुझे तीन जंप करनी पड़ रही है, यानी वन अपॉन वन थाउजेंड, ठीक है। अब आइए इसके ऊपर बेस्ड कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं। सब वही कंसेप्ट है फ्रेंड्स जो अभी हमने पीछे सीखा है, Metric Measurement of length और Metric Measurement of mass, वही कंसेप्ट अब हम Metric Measurement of capacity या वॉल्यूम में यूज कर रहे हैं। तो इसका क्वेश्चन है convert nine litres into millilitres. तो यहाँ पर हमें लीटर्स एक बड़ी यूनिट को कन्वर्ट करना है छोटी यूनिट मिलीलीटर्स में। तो सबसे पहले तो हम नाइन लीटर्स को फ्रेंड्स लिख लेंगे नाइन इंटू वन लीटर। अब हम जल्दी से सोचेंगे कि भाई लीटर से मिलीलीटर की तरफ जाने के लिए हमें कितनी जंप करनी पड़ती है, हमें तीन जंप करनी पड़ रही है और हम बड़ी यूनिट को छोटी यूनिट में कन्वर्ट कर रहे हैं ना, तो यानी कि हम हर एक जंप में टेन से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो तीन जंप में हम मल्टीप्लाई करेंगे वन थाउजेंड से। So we'll get our answer as nine into one thousand which is equals to nine thousand millilitres.
Next, convert 0.064 hectolitre into litres. अब यहाँ पे फ्रेंड्स हमें लीटर्स को सॉरी हेक्टोलीटर्स को लीटर्स में कन्वर्ट करना है। तो सबसे पहले देखिए 0.064 हेक्टोलीटर को हम इस तरह लिख लेते हैं। और अब फ्रेंड्स हम देखेंगे कि एक हेक्टोलीटर में कितने लीटर्स होते हैं। तो यानी कि हमें देखेंगे कि हम हेक्टोलीटर से लीटर तक जाने के लिए हमें कितनी जंप करनी पड़ती है, हमें दो जंप्स करनी पड़ती हैं। तो यानी हम इसे मल्टीप्लाई कर देंगे 100 से। तो जब हम फ्रेंड्स डेसिमल पॉइंट को, ये डेसिमल नंबर को 100 से मल्टीप्लाई करेंगे तो जो ये डेसिमल पॉइंट है ये दो प्लेसेस राइट में शिफ्ट हो जाएगा, तो हमारे पास आंसर आ जाएगा 6.4 litres. Next is convert 586 decilitres into litres. तो अब फ्रेंड्स हमें डेसीलीटर्स को, छोटी यूनिट को बड़ी यूनिट में कन्वर्ट करना है। तो सबसे पहले तो देखिए हम क्या करेंगे, हम 586 डेसीलीटर को इस तरह लिख लेंगे, 586 इंटू वन डेसीलीटर। अब हम देखेंगे कि एक डेसीलीटर में कितने लीटर्स होते हैं। तो यानी कि डेसीलीटर से लीटर तक जाने के लिए हमें कितनी जंप करनी पड़ रही है, एक ही jump. So it means one decilitre equals to one by ten litres. तो यहाँ पर फ्रेंड्स हम इसे सॉल्व कर लेंगे तो हमारे पास आंसर आ जाएगा 58.6 litres. Next, convert 586 millilitres into litres. तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए पहले क्वेश्चन में डेसीलीटर था, अब डेसीलीटर की जगह अगर मिलीलीटर होता तो मिलीलीटर को लीटर में कन्वर्ट करने के लिए हमें क्या करना पड़ता, वैसे ही करते, बस अब हमें कितनी नंबर ऑफ जंप्स लेनी पड़ती है, हमें लेनी पड़ती तीन जंप्स, है ना। तो यानी कि हम one millilitre equals to one upon one thousand litres. तो अब इसे हम सॉल्व करेंगे, डिनोमिनेटर में फ्रेंड्स वन थाउजेंड यानी तीन जीरो हैं, तो ऊपर जो डेसिमल पॉइंट हम लगाएंगे वो तीन डेसिमल प्लेस बाद लगाएंगे, तो हमारे पास अब ये आंसर आ जाता है zero point five eight six litres. ठीक है।